नमस्कार, मार्केट टाइम्स टीवी में आपका स्वागत है। कपास को लेकर दो बड़ी खबरें हैं। पहली खबर निर्यात से जुड़ी है और दूसरी खबर स्टॉक से जुड़ी है। आपको बता दें कि मार्केट टाइम्स टीवी के पास मौजूद आंकड़ों से यह पता चलता है कि चालू सीजन जो अक्टूबर 2023 से शुरू हुआ है, में कपास के निर्यात में जबरदस्त बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है। साल 2022-23 के सीजन में जितना निर्यात किया गया, उससे ज्यादा का निर्यात अक्टूबर 2023 से फरवरी 2024 यानी केवल पांच महीनों में ही किया जा चुका है। बीते सीजन में कपास का कुल निर्यात पंद्रह लाख पचास हजार बैल था और फरवरी 2024 तक 15 लाख से ज्यादा बेल का निर्यात किया जा चुका है, जिससे ये बात तो साफ है कि अगले सात महीनों में देश से कपास का खासा निर्यात होने जा रहा है। मार्केट टाइम्स टीवी पहले भी अपनी रिपोर्ट में बता चुका है कि चालू सीजन में कपास का रिकॉर्ड निर्यात संभव है। अभी तक सामने आ रही जानकारी के मुताबिक चालू सीजन में 25 लाख बेल का निर्यात संभव है। वहीं उत्पादन में गिरावट के चलते देश में स्टॉक की लाइन खाली नजर आ रही है। बीते साल जहां देश में तीन सौ उनसठ लाख बेल का उत्पादन था, जो कि घटकर 309 लाख बेल रहने की संभावना है। चालू सीजन में देश में कपास की जरूरतों को पूरा करने के लिए आयात भी बढ़ा है। चालू सीजन में 20 लाख चालीस हजार बेल का आयात है, जो कि बीते साल 12 लाख पचास हजार बेल का था। वहीं चालू सीजन में कपास का ओपनिंग स्टॉक उनतीस लाख नब्बे हजार बेल था। आपको बता दें कि चालू सीजन में कपास की खपत में भी इजाफा देखा गया है। चालू सीजन में कपास की खपत 311 लाख बेल से बढ़कर 317 लाख बेल रहने की संभावना है। इसमें गैर एसएमई यूनिट्स की खपत 201 लाख बेल की है, जबकि एमएसएमई यूनिट की खपत 15 लाख बेल से सीधे जंप करके 100 लाख बेल को भी पार कर गई है। यानी एमएसएमई यूनिट के अंदर जो कपास का जो खपत है वो बड़ा है। वहीं फरवरी में देश में कपास का स्टॉक अगले तीन महीने के लिए पर्याप्त माना जा रहा था, जो कि करीब उनचास लाख बेल था, और मार्च में स्टॉक घटकर 30 लाख बेल पर रह गया है, जो कि अगले दो महीने की सप्लाई और डिमांड के अंदर में काफी बड़ा गैप दिखा रहा है। और 30 लाख बेल का यह जो स्टॉक है, ये अगले दो महीने की जो कंजम्पशन है उस पर काफी कमजोर है। मिली जानकारी के मुताबिक जो गिनिंग मिल्स 70% कैपेसिटी पर काम कर रही थीं, वो फिलहाल 90% पर काम कर रही हैं। उसके बावजूद कपास की मांग को पूरा नहीं कर पा रही। सभी तथ्यों पर गौर करें तो कपास की कीमतें जल्द दस हजार के स्तर को तोड़ती हुई नजर आएंगी। Bureau report, market times TV.